नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जितेंद्र चौधरी। स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Jk EduTech में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि Multibagger share जो है कैसे खोजें, यानी कि जो Multibagger share की पहचान कैसे करें ताकि हम भी जो है स्टॉक मार्केट से अच्छा खासा पैसा कमा सके। क्योंकि Multibagger share ढूंढने की यदि आप ट्रिक देखेंगे यूट्यूब पे तो बहुत सारी ट्रिक मौजूद है, लेकिन मुझे विश्वास है कि ये वीडियो यदि आप पूरा देखते हैं अंत तक तो आपको सिर्फ चार्ट देखकर आप बता सकते हैं कि ये स्टॉक जो है मल्टीबैगर बनने की काबिलियत रखता है या नहीं। हमारे देश के जो बड़े इन्वेस्टर राकेश झुनझुनवाला, जिनको स्टॉक मार्केट का जो है किंग कहा जाता है और ख़ासकर इंडिया के जो है वारेन बफेट कहे जाते हैं। राकेश झुनझुनवाला जिन्होंने टाइटन को दो रुपये पाँच रुपये पे लिया था, आज जो है पच्चीस सौ से ऊपर का हो गया है। तो इन्होंने टाइटन से करोड़ों लाखों कमाए। तो क्या वो तरीका था जि, जिससे जो है आ, राकेश झुनझुनवाला और इनके अलावा एक और हमारे स्टॉक मार्केट के इन्वेस्टर हैं जैसे कि विजय केडिया, ठीक है, और इसके अलावा राधा किशन दमानी। जी हाँ दोस्तों, इनकी कंपनी भी है, राधा किशन दमानी जी की कंपनी है डी मार्ट, यानी कि जिसे हम एवेन्यू सुपरमार्ट लिमिटेड के नाम से जानते हैं। तो इन्होंने भी स्टॉक मार्केट से काफ़ी अच्छा पैसा कमाया था और आज भी कमा रहे हैं और ट्रेडिंग करते हैं, इन्वेस्टिंग करते हैं। तो जो ये बड़े बड़े लोग हैं जिन्होंने मार्केट से करोड़ों लाखों कमाए हैं, क्या ऐसी ट्रिक्स है जो इनको पता है और आपको नहीं पता है, जिससे आप हमेशा मार्केट में लॉस खाते हैं। और आप भी यदि एक ऐसे Multibagger share शेयर की पहचान करना चाहते हैं तो वो कौन से लक्षण है, वो कौन सी जो है क्वालिटी है जिस बेसिस पे आप डिसाइड करेंगे कि इस स्टॉक्स में दम है या नहीं। तो आज जो है इसी वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो प्लीज़ वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। और अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए रेड बटन पर क्लिक करके Jk EduTech को सब्सक्राइब कीजिए ताकि ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियो आप तक पहुंचती रहे। ये जो आप इमेज देख रहे हैं ये एक रॉकेट की है। अब इस रॉकेट में आग लगी हुई है, तो ये रॉकेट किधर जा रहा है? ये रॉकेट सीधे आसमान की तरफ जा रहा है, यानी कि यहाँ इस रॉकेट में आग लगी हुई है तो धरती से जो है सीधे ऊपर की तरफ जाता हुआ दिखाई दे रहा है, यानी ये जो है ऊपर भाग रहा है। सपोज कीजिए कि ये एक स्टॉक है और इसमें एक आग लगी हुई है और नीचे से ये लैंडिंग कर रहा है। तो आप कोशिश कीजिए कि यदि आप पृथ्वी से दस किलोमीटर दूर की ऊंचाई पर यदि इसमें बैठते हैं तो फिर ये कहाँ जाएगा? ये निश्चित तौर पे कुछ दूरी जाएगा। वहीं दूसरी तरफ एक स्टॉक्स ऐसा है, एक रॉकेट ऐसा है जो आसमान से सैर कर चुका है, आसमान की सैर कर चुका है, लेकिन वहां से अब नीचे जमीन की तरफ आ रहा है, धरती की तरफ लौट रहा है। तो जो रॉकेट, आपको पता है कि जो रॉकेट अंतरिक्ष से वापस आते हैं वो क्या होते हैं, वो उनमें यदि आग लगती है, प्लेन यदि क्रैश होता है तो क्या होता है, नष्ट हो जाता है। यानी जो स्टॉक तेजी के साथ गिर रहा है, लगातार गिरता ही जा रहा है और आप एवरेज करते जा रहे हैं, तो ये बेवकूफ़ी है। और ऐसा प्लीज़ मत कीजिए, क्योंकि यदि आप गिरती हुई चाकू को हाथ लगाएंगे तो आपका हाथ कट सकता है और उससे खून भी आ सकता है। मैं आपको ऐसे तरीके बताऊंगा जो आप Multibagger share की पहचान कर सकते हैं। एक शेयर्स का नाम मैं यहाँ पर रखूंगा G R M overseas limited. अभी ये सात सौ बयासी रुपये चालीस पैसे पे मिल रहा है, लेकिन इसके रिटर्न देखेंगे तो आप चौंक जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, पिछले चौदह सालों में यानी ऑल टाइम हाई की बात करें तो सात लाख बयासी हजार तीन सौ परसेंट का रिटर्न जो है इसने बना कर दिया है। और आप जानकर चौंक जाएंगे कि चौदह साल पहले स्टॉक कितने का था। चौदह साल स्टॉक मात्र दस पैसे का था। जी हाँ दोस्तों, मात्र दस पैसे का था। और इसका चार्ट एक बार देखिए, आपको कहानी समझ में आ जाएगी कि मैं वाकई में बोलना क्या चाहता हूं, आपको समझाना क्या चाहता हूं, आपको बताना क्या चाहता हूं कि आप जो है Multibagger share की पहचान कैसे करेंगे। तो चौदह साल पहले आप देखेंगे तो चार्ट कैसे था, बिल्कुल ऐसे एकदम बिल्कुल शांत था, कोई हलचल नहीं थी। लगातार चौदह सालों से एक ही प्राइस पे ठप था, लेकिन अब जो है धीरे धीरे ये जो है उड़ना चालू हुआ, यानी थोड़ा थोड़ा इसमें मूवमेंट हुई। ये टेक ऑफ करने की कोशिश कर रहा था लेकिन टेक ऑफ नहीं कर पाया, लेकिन अब जाके इसने इस साल टेक ऑफ कर लिया है, यानी आसमान की सैर करने के लिए ये निकल चुका है। तो ऐसे ही एक शेयर और मैं आपके सामने रखूंगा जो इसने जो है मल्टीफोल्ड रिटर्न दिया है, केमिकल का king Aarti industry limited. Aarti industry limited के चार्ट को देखिए कि उसका चार्ट कैसा है। उसका चार्ट उसी रॉकेट की तरह है जो पृथ्वी से ऊपर की तरफ जा रहा है, उसी प्लेन की तरह है जो नीचे से जो है टेक ऑफ करने वाला है, यानी नीचे से जो है उड़ने वाला है। और इसने छियानवे हज़ार चार आठ सौ छियालीस परसेंट का रिटर्न दिया है। लेकिन हमारे इंडिया के जो रिटेल निवेशक हैं काफ़ी परेशान रहते हैं, उनको penny stock की तलाश रहती है, वो उस स्टॉक्स में पैसे लगाते हैं जिनका दाम एक रुपया दो रुपया होता है। मैं ऐसा नहीं बोलता हूं कि किसी का प्राइस देखकर जो है आप उसकी औकात का जो है पता लगा सकते हैं कि उसमें जो है कितनी क्षमता है। एक स्टॉक मैं और रखना चाहूँगा, आप पूरी तरह से समझदार हो जाएंगे और समझ जाएंगे कि मैं वाकई में बताना क्या चाहता था। ये शेयर्स है दोस्तों रिलायंस कम्युनिकेशन लिमिटेड का, अभी तीन रुपये नब्बे पैसे का है। और कोई हमारे रिटेल भाई यदि सोचते हैं कि इसको हम खरीद लेंगे तो आने वाले टाइम में दो हज़ार का हो जाएगा, तो ऐसा पॉसिबल नहीं है, क्योंकि इसका चार्ट देखिए, पहले ये शेयर कभी सात सौ आठ सौ रुपये का था, लेकिन सात सौ आठ सौ रुपये से घटकर ये तीन सौ हुआ, पाँच सौ पाँच सौ हुआ, तीन सौ हुआ, दो सौ हुआ, सौ रुपया हुआ, पचास रुपया हुआ, और फिर जाकर क्या हुआ, एक क्रैश हो गया। तो सिर्फ चार्ट आप देखेंगे आपको मोटा मोटा आइडिया लग जाएगा कि आपको करना क्या है। जो स्टॉक्स ऊपर की तरफ जो है जाने के लिए तैयार हो आप उसमें पैसा लगाइए, उस स्टॉक्स में कभी भी निवेश मत कीजिए जो पहले एक हज़ार का था, दो हज़ार का था, अभी दस रुपये हो गया। क्यों? क्योंकि जो स्टॉक पहले एक हज़ार का था, दो हज़ार का था, अभी पाँच रुपये सात रुपये पे मिल रहा है, तो वो रिटर्न नहीं दे सकता, क्योंकि उस कंपनी में कोई ना कोई डिसएडवांटेज होगी, कोई ना कोई उस कंपनी में कमियां होगी, कोई ना कोई उस कंपनी में फ्रॉड हुआ होगा, स्कैम्स हुआ होगा, जिसके कारण जो है वो नीचे की तरफ गिर रहा है। ये भी एक शेयर है दोस्तों, पहले जो है ये छः सौ रुपये के करीब में गया था, फिर वहाँ से गिरना स्टार्ट हुआ और धीरे धीरे जो है अभी समतल हो चुका है। तो यदि आप ऐसे स्टॉक्स की तलाश करना चाहते हैं Multibagger share की, तो Multibagger share रिटर्न एक साल में नहीं मिलता है दोस्तों, पाँच पाँच साल लगते हैं, शेयर्स जो है उठता ही नहीं है, बिल्कुल उसी रेंज में घूमता रहता है। लेकिन फिर अचानक ऐसा टाइम आएगा कि पिछले पाँच सालों का जो आपने इंतजार किया है उसका फल आपको एक साल के अंदर अंदर मिल जाएगा। ऐसे बहुत सारे Multibagger stocks हैं जिन्होंने छः हज़ार, सात हज़ार, आठ हज़ार परसेंट का रिटर्न दिया है, लेकिन उनका चार्ट आप देखिए कैसा है। सिर्फ चार्ट देखिए, क्योंकि आपके पास इतना नॉलेज नहीं है, आपकी एनालिसिस इतनी परफेक्ट नहीं है कि आप पूरे ग्लोबल मार्केट का अध्ययन करेंगे कि जापान में क्या चल रहा है, यू एस ए में क्या चल रहा है, इंडिया में क्या चल रहा है, क्योंकि तमाम सारी न्यूज हैं और स्टॉक मार्केट एक समुंदर है और इस समुंदर में Multibagger share आप ऐसे नहीं पहचान कर पाएंगे फंडामेंटल बेसिस के आधार पे। आप चार्ट देख के बता सकते हैं जो स्टॉक जो है टेक ऑफ करने की कोशिश कर रहा है, उड़ान भरने की तैयारी कर रहा है, आप उस पर अपना जो है निगाह बनाकर रखिए, आपको जो है ज़रूर जो है इसका फल मिलेगा। क्योंकि जो मार्केट में आप देखते हैं कि अचानक से अरे यार अभी मैंने इसे दो महीने पहले जो है तीन रुपये पे देखा था, आज सौ रुपये पे हो गया। उसका चार्ट देखिए कि पहले उसका चार्ट किस तरह से दिखाई दे रहा था, अब किस तरह से दिखाई दे रहा है। तो जो चार्ट ऊपर की तरफ जाता हुआ दिखे, जो प्लेन ऊपर की तरफ जाता हुआ दिखे, उसी में आपको निवेश करना है, तभी जाकर आप मार्केट से एक मोटा और अच्छा पैसा कमा पाएंगे। तो मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक कीजिए ताकि हमारा मोटिवेशन बना रहे। और Jk EduTech की तरफ से आप सभी को ये वीडियो देखने के लिए एक बार फिर से बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.